हलो दोस्तो, प्लस्पंड के YouTube के वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो, मेरा नाम है निकेच शाह दोस्तो, आज का जो हमारा टॉपिक है, वो है CSS के बारे में तो इस CSS जो रहता है, वो क्या रहता है, कैसे काम करता है और उसका programming कैसे किया जाता है, वो आज हम लोग सीखने वाले तो CSS को पूरी तरह से पहले detail में जान लेते हैं कि exactly है काम क्या करता है उसके बाद इसका एक working example भी देखेगे तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं website की अभी website क्या रहता है दोस्तों, आज आप लोग कोई भी चीज़, अगर आज यूटूब जो है, वो एक प्रकार की website है तो website के तीन main stumb रहता है, उसके जो coding के तीन main stumb रहता है एक रहता है HTML, दुसरा है JavaScript और तीसरा है CSS ये तीनों के कुछ काम defined है, उसमें सबसे पहले शुरुआत करते है HTML से तो HTML का जो काम रहता है, वो structure बनाने का काम रहता है अभी जैसे कोई भी building अगर बना नहीं है, तो building का पहले structure बनाना पड़ता है ये बिल्डिंग कैसे रहेगी, कहां से क्या होगा, तो जो structure बनाने का काम होता है website का, वो HTML के जरीए होता है, जावा script की बात करें, तो ये basically ये complex चीजों को बहुत आसान करने में काम करता है, complex feature को कम से कम feature में अच्छे से अच्छा performance देने का जो काम होता है, वो जावा script करता है, और जो अच्छा appearance यानि देखने में अच्छा लगे site, वो काम होता है, CSS के जरीए है यानि कि styling the website का जो काम होता है, वो CSS के जरीए होता है, यानि कि वापिस एक बाद दुबारा दोहरा देता हूँ, HTML का काम जो रहता है, वो structure बनाने का काम, यानि कि website का जो पूरा structure बनाता है, वो JavaScript basically define behaviors, यानि कि कोंसी चीज कैसे काम करेगी, complex चीजों को आसन कैसे होगा, साथी साथ CSS की बात करे, तो appearance और style के उपर काम होता है, तो आज जो हम लोग बात करने वाले पूरा CSS के उपर ही काम करते है, लेकिन उसके पहले मैं आपको example से समझा होगा, तो जाधा अच्छी तार लिंक्स वगरे दिये गए, ये website ऐसी दिख रही है, अगर माल लो इसमें से CSS हटा दू, तो मेरे पास एक web tool है, जिसके जरिये मैं CSS को हटा देता हो, अभी इस website को देखे कैसा लगता है, जो उसका चार्मिंग, मलब जो चीज अच्छा दिखाई दे रहा था हो, दिख रहे ह कि अभी अच्छा, कोई भी website में, अगर आप CSS हटा देगे, तो उसका जो look रहता है, वो काफी बिगड जाता है, तो CSS जो रहता है, वो looking, जो look अच्छा करने के लिए, style को अच्छा करने के लिए, generally CSS का हम लोग प्रयोक करते हैं, तो आपको समझ भाए है, CSS क्या है, CSS का जो अगर मैं उसका technical नाम बताओ, तो cascading style state, यह cascading style state जो रहता है, एक ऐसी प्राकार की language है, जो की presentation के लिए, description के लिए, document writing के लिए, HTML के साथ में मिलके काम करता है, साथी साथ JavaScript के साथ में भी काम करता है, इसका जो main function रहता है, colors, borders, margin, font colors और कुछ-कुछ cases में तो animations पे भी काम करवा सकता है, तो CSS बहुत बड़ी field है, और CSS एक main आधार बनता है, कोई भी web developer के लिए, तो आज के इस वीडियो में एक working example देखेगे, मेरे साथ में जूड़े वे हुज़फा सर, जो हमें एकदम working example करके दिखाएगे, CSS के बार में उसका एक छोटा सा code लेगे, और एक structure या advanced excel, tally, जैसे कई सारे 2D animation, जैसे कई सारे अंगिनत courses चालो करती है, ये सब courses करने के लिए केवल mobile में एक app download करना है, plus point training, जो की google play store से आपको मिल जाएगा, यदि आप laptop या computer सीखना चाहते हो, तो www.pluspointonline.com, ये website में विजिट करके आप आसानी से online courses सीख सकते हो, अधिक जान करते हैं, working example के CSS के साथ मैं, हलो गाई, आज का जो हमारा topic है, वो है box shadow के उपर, box shadow किस तरीके से use होता है, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एक div बनाया है, box करके, और इधर पर मैं उसकी CSS कर लेता हूँ थोड़ा, तो यहाँ पर उसकी width दे रहा हूँ, और एक height suggest कर रहा हूँ दोस्तों मैंने एक ऐसा बनाया है, अब इसमें मुझे ऐसा पीछे shadow चाहिए, तो उसके लिए मैं इधर पर properties यूज करता हूँ, box shadow, ठीके, अब box shadow मैं कैसा है दोस्तों, सबसे पहले आपका vertical shadow, फिर आपका horizontal, ठीके, फिर आपका इधर पर आजाएगा spreading कितना करना आपको, पहलाना कितना है, फिर उसके वाल इधर पर color आजाएगा, ठीके, अब इधर पर आप देखोगे, कि यहाँ पर देखिए, यह आपको देख रहा है, इधर पर black color का कुछ shadow type आगया है, तो उसको मैं थोड़ा औ ताकि नजर आए आपको, ठीके, तो यह देख सकता आप इधर पर shadow कैसे आ रहा है, अब shadow में दोस्तों कैसा है, आप ऐसा भी कर सकते हैं, यह मुझे vertical shadow नहीं चाहिए, तो मैं zero कर देता हूँ, तो देखिए, इधर पर vertical shadow आ रहा है, horizontal नहीं चाहिए, तो मैं zero कर देता है, ठी horizontal, vertical थोड़ा सा चीए, देखिए, ठीके, अब इधर पर color भी है, आप color भी ले सकते हो, कोई भी, ठीके, दुसरा एक और चीज दोस्तों यहाँ पर, आपको जैसे RGB का use करना, तो RGB भी आप लगा सकते हो, ठीके, और फिर उदर पर just आपको color का code लिखना होता है, जैसे मैं यूज कर सकते हो, RGB यह मतलब red, green, blue और इधर पर alpha, alpha हम लोग transparent के नाम से आते, तो यहाँ पर comma लागा है, मुझे इतना transparent चीए, देखिए, थोड़ा सा light हो गया है, यहाँ पर, यहाँ पर black color लेता हूँ, तो इसके लिए मैं इधर पर 00 का use करूँगा, ठीक है, तो आप आना है, तो इधर पर मैं 0.8 करता हूँ, यह किया, ठीक है, कम करना है, 0.2, ठीक है, तो ऐसे दोस्तों, इधर पर हम लो, RGB भी हूज कर सकती, इसी के साथ साथ, दोस्तों, अगर आप एक color और add करना है, अपने shadow पर तो आप add भी कर सकते हो, यहाँ इसे इधर पर देख सकता ह यहाँ पर RGB और इधर पर मैं color ले रहता हूँ, तो आप देखो के इधर पर blue और red डोनों भी mix up हो गया है थोड़ा, तो यहाँ पर मैं इसको बढ़ाता हूँ, एट टक ले रहता हूँ, इधर पर आप देख सकते, red भी आ रहा है और black भी है, तो इधर पर मैं इसको लेता और यह वाली zero कर देता हूँ, तो देखिए इधर पर नीचे black शेड है और इधर पर red शेड आ रहा है थोड़ा सामनों कोई, यह से हमनों double भी कर सकते हैं, तो ऐसे दोस्तों आपको पसंद आ रहाएगा, दोस्तों ओनलाइन कोरसेस के बारे में कोई भी जान करी चाहिए, त तो मैं जरूर उस टैप के वीडियो बनाने की कोशिश करुआ जैसा आपका requirement है, और अगर आप नए है चैनल के उपर, तो subscribe का बटन दबा के bell का icon दबा दीजे, ताकि मेरे जो भी नए वीडियो जाएगा, उसको notification आपको जल से जल मिल जाए, चले आजके इस वीडियो में इतना ही, thanks for listening.